Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashishawasthi. जैसे आपको पता होगा टेन एम पे हम एक बहुत important सीरीज लेके आते हैं जहां पर हम एमसीक्यू क्वेश्चन डिस्कस करते हैं एक रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट के। ओके, तो आज लेक्चर नंबर 73 है और जो आज मेरे एमसीक्यू है वो है इंडियन POLITY पर। ओके, याद रखिएगा किसी भी एग्जाम में 20% अगर जनरल स्टडीज का पेपर है तो 20% क्वेश्चन आपको इंडियन POLITY से देखने को मिलते हैं, जो कि बड़ा important टॉपिक है। ओके, तो यहाँ पर हमने POLITY के क्वेश्चन कवर किए हुए हैं। ओके, क्वेश्चन मेरा मानना आज मैंने ईजी क्वेश्चन लिए हुए हैं, तो आपको क्वेश्चन बन जाने चाहिए। ओके, और नहीं बन रहे हैं तो उसके लिए मैं आपको कहूँगा आप मेरे एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। अगर आप लाइन से प्रॉपर स्टडी करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, that is Dewashish classes. Application का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स को आप रीड कर सकते हैं और तुरंत ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इंडियन POLITY के क्वेश्चन, जो कि मैंने कहा बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा जिसमें आपको समझ में आए क्वेश्चन किस तरह फ्रेम किए जाते हैं इंडियन POLITY के। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। देखिए पहला क्वेश्चन है, which of the following provision need the consent of states for the amendment in the constitution. States की आपको uh, याद रखिए कंसेंट की जरूरत कब पड़ती है, जब आप कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करते हैं। मैं आपको बता दूं आर्टिकल नंबर 368 में सेकंड टाइप जो है वो ये बात कहता है। ओके, मैंने पढ़ाया हुआ अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में। ओके, तो ऑप्शन है representation of states in the parliament, supreme court and high court के रिलेटेड में, elections to parliament and state legislature. Correct answer बताना है। बहुत लोगों ने पता होगा किसी को कि किससे है, आर्टिकल नंबर 368 में चीज़ डील करते हैं, तो आई थिंक बहुत लोगों ने इसको आ, आ, सोचा होगा कि फर्स्ट तो सही है बिल्कुल, representation of states in parliament इस टाइम पर अगर आपको चेंज करना है तो आपको state का कंसेंट लेना पड़ेगा। और state का भी कंसेंट कितना होता है, हाफ ऑफ द state, जितने भी स्टेट्स हैं हाफ ऑफ द state से सिंपल मेजॉरिटी से आपको रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है। ओके, तो फर्स्ट और सेकंड भी सही सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में, थर्ड नहीं है, याद रखिएगा। करेक्ट आंसर इसका that is 1 and 2, D is the correct answer. Election to the parliament and state legislature, इसको कंफ्यूज नहीं होना है। ये जो पॉइंट है ये सिंपल मेजॉरिटी से हो सकता है, अमेंडमेंट ये सिंपल मेजॉरिटी से हो सकता है, इसमें 368 का यूज नहीं होगा। अब मैं क्या बोल रहा हूँ 368 का यूज होगा नहीं होगा, प्लीज आप एक बार मेरा अमेंडमेंट का चैप्टर पूरा देखिए, आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये ओनली POLITY के लेक्चर्स भी आप देख सकते हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ। ओके, तो ये एक रॉन्ग है, 1 एंड 2 आर करेक्ट, तो correct answer that is option number D, 1 and 2, remember. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number second, direct question है। स्पोर्ट्स की बात करते हैं आजकल हम, तो मैंने पूछ लिया सीधे स्पोर्ट्स कॉन्स्टिट्यूशन में किस लिस्ट में है, union list, state list, concurrent list या रेसिडुअरी लिस्ट सब्जेक्ट में है। स्पोर्ट्स बहुत न्यूज़ में आपको पता होगा, ओलंपिक्स हुए इस बार, तो स्पोर्ट्स ऑलरेडी न्यूज़ में चलता ही रहता है, कोई ना कोई इवेंट, क्रिकेट हो फुटबॉल हो, कुछ ना कुछ चल ही रहा है। ओके, तो आपको बताना है। अब कुछ लोग सोचेंगे सर स्पोर्ट्स ये हमको लग रहा है यूनियन, ओके, कुछ लोग सोच रहे होंगे सर नहीं यूनियन state दोनों रेगुलेट करते हैं, ये कंकरेंट हो सकता है, बट प्लीज uh, इसको याद करिए, it's a state subject, remember, जल्दबाजी नहीं करना है आपको। Sports is a state subject, जिसको नहीं पता था इसको याद करें। सेकेंड पॉइंट आपको जो याद करना है वो ये है कि स्पोर्ट्स state सब्जेक्ट है, ठीक है। ये लिस्ट जो है union list, state list, concurrent list, ये एक शेड्यूल में मेंशन है, आपको बताना है कौन से शेड्यूल में। There are 12 schedules in the constitution, किस शेड्यूल में आपको state लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट ये लिस्ट मेंशन है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड में आते हैं। state रिऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात करें, बड़ा important है, 1956 में state रिऑर्गेनाइजेशन होता है। तो ओके, मैंने पूछा है कि उसके, उससे पहले, ये state रिऑर्गेनाइजेशन से पहले ऑफकोर्स बहुत सारी कमिटीज बनाई गई थी, तो कौन सी कमिटी जो है वो state रिऑर्गेनाइजेशन से डील करती है? ऑप्शन है Fazal Ali, JVP committee, Dhar commission, Rajiv commission, Gokhale commission. Correct answer बताना है। आपने यूनियन एंड टेरिटरी वाला चैप्टर किया हुआ है तो बहुत आसान क्वेश्चन होगा। ओके, मैंने कोई भी राजीव या गोखले कमेटी तो कोई पढ़ाई नहीं है regarding state reorganisation commission. 4 5 wrong है, 1 2 3 बिल्कुल ही करेक्ट है, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए 1 2 एंड 3। ओके, अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये तीन जो कमीशन लिखी है इनको क्रोनोलॉजी ऑर्डर में सेट कर दीजिए आप। सबसे पहले कौन सी आई, उसके बाद कौन सी आई, सबसे लास्ट में कौन सी है, इन तीनों को आप क्रोनोलॉजी ऑर्डर में सेट कर दें कमेंट बॉक्स में। ओके, करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है 1 2 and 3। I think this is the one of the easiest question जो मैंने पूछा है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। अ, मैंने यहाँ पर एक रिवर है कृष्णा रिवर डिस्प्यूट। ओके, इसमें कौन-कौन सी state जो है याद रखिएगा कृष्णा रिवर डिस्प्यूट में आती हैं, वो मैंने आपसे पूछा है। अ, सबसे पहले तो कमेंट बॉक्स में कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरीज जो हैं वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए। एटलीस्ट 4 ट्रिब्यूटरीज आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कृष्णा रिवर की। ओके, अब कृष्णा रिवर डिस्प्यूट में कौन से स्टेट्स हैं? महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश। आप देख रहे हैं कर्नाटका लिख दिया मैंने, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना ओनली, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश ओनली। आपको करेक्ट आंसर इन चारों में से बताना है। ओके, आई थिंक अगर आपको पता होगा कृष्णा का, अ, ओरिजिनेशन पॉइंट कहाँ होता है शायद आप गेस कर सकते हैं। यस, इट्स आंध्र और तेलंगाना तो होगा, रिमेंबर, और महाराष्ट्र एंड कर्नाटका भी है। तो correct answer option number A है, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना एंड आंध्र प्रदेश, रिमेंबर। तो ये पता होना चाहिए आपको, रिवर का आइडिया होगा तो आप देख सकते हो उसका ड्रेनेज कहाँ कहाँ है, उसके अकॉर्डिंग आप करेक्ट आंसर बता सकते हैं। Correct answer that is option number A, remember. PDF आपको मिल जाएगी, आप पढ़ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है जोनल काउंसिल से, बहुत important है जोनल काउंसिल। उसके रिगार्डिंग तीन स्टेटमेंट है, आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। पहला, जोनल काउंसिल एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, first statement. Second, prime minister जो है वो जोनल काउंसिल जो है उनको हेड करता है। थर्ड पॉइंट है ये कोऑर्डिनेशन कॉपरेशन के लिए याद रखिए between states, UT and centre के बीच में, uh, एक अप्रोप्रिएट ऑर्गेनाइजेशन है। करेक्ट आंसर आपको बताना है। जोनल काउंसिल पढ़ा होना चाहिए, जोनल काउंसिल मैंने पढ़ाया हुआ है, सेंटर state रिलेशंस मैंने पढ़ाया हुआ है, जोनल काउंसिल आप शायद रिलेट कर सकते हैं। स्टेटमेंट uh, कौन से सही है ये बताना है, बट, uh, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी तो नहीं है, of course it is not a constitutional body, one wrong है, अभी भी बी सी डी में से आंसर हो सकता है। क्या प्राइम मिनिस्टर चेयर करते हैं? प्राइम मिनिस्टर तो इंटर state काउंसिल को करते हैं, not at zonal council. Zonal council को होम मिनिस्टर चेयर करते हैं, तो ये भी रॉन्ग है।
Third is the correct answer, that is option number B, 3 only. याद रखिएगा जोनल काउंसिल बहुत important, इसको चेयर करते हैं, याद रखिएगा होम मिनिस्टर। इनके बारे में आप पढ़ सकते हैं, मैं डिटेल यहाँ मेंशन कर दी, important है जोनल काउंसिल, याद रखिएगा। अ, मैं आपको बता दूं state रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956 के एक्ट से ही जोनल काउंसिल बनी थी, it is a statutory body, याद रखिएगा, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से बनी है। ओके, मैंने ऑलरेडी पढ़ा रखा है स्टैट्यूटरी कॉन्स्टिट्यूशन, सब लेक्चर्स देखिए समझ में आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 में आते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी की मैंने बात की, उसको कब डिक्लेयर किया जाता है कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी। एक तो ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव। ओके, चलिए एबीसी पढ़ लेते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी जब state में फेल हो जाए, एक्सटर्नल एग्रेशन या आर्म्ड रिबिलियन हो against the state of India, या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो डिसॉल्व कर दें without the possibility of formation of interim government at the centre. Remember at the centre, ये ध्यान रखिएगा वर्ड। आपको करेक्ट आंसर बताना है। कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी, ओके, जिसने पढ़ी होगी आर्टिकल नंबर 356, चलो मैं हिंट दे रहा हूं, इसी को हम प्रेसिडेंट रूल भी कहते हैं, रिमेंबर, या इसको हम state इमरजेंसी भी कहते हैं अंडर आर्टिकल 356। ओके, तो, अ, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर डिसॉल्व हो जाए without the possibility of formation of interim government at the centre, नहीं, सेंटर में तो प्रेसिडेंट रूल लगता ही नहीं है। सेंटर में अगर ऐसा हो जाए तो ऐसा प्रेसिडेंट रूल का कोई प्रोविजन नहीं। थर्ड रॉन्ग है। एक्सटर्नल एग्रेशन आर्म्ड रिबेलियन ये तो नेशनल इमरजेंसी के लिए है, it is not for what state emergency. Correct answer option A है। कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो जाए in the states has been failed, then only you can impose what, that is constitutional emergency under article 356, remember. So correct answer that is option number A. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, आ, ये भी प्रेसिडेंट रूल से पूछा है मैंने, क्योंकि आपको पता होगा प्रेसिडेंट रूल न्यूज में था, क्योंकि जब प्राइम मिनिस्टर की आपने देखा होगा रिसेंटली उनको पंजाब में जो इश्यूज हुए उनसे रिलेटेड, तो प्रेसिडेंट रूल न्यूज में आ गया था, इसलिए मैंने दो क्वेश्चन प्रेसिडेंट रूल से पूछ लिए हैं। पहला क्वेश्चन है प्रेसिडेंट रूल कभी भी तेलंगाना में आज तक नहीं लगा, पहला स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट, फाइनेंशियल इमरजेंसी के टाइम पर प्रेसिडेंट डायरेक्शन इशू कर सकता है कि सैलरी अलाउंसेस रिड्यूस हो सकते हैं जजेस of supreme court and high court के। आपको बताना है इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। तो प्रेसिडेंट रूल के बारे में तो आपको पता होगा, आर्टिकल नंबर 356 कॉन्स्टिट्यूशन इमरजेंसी की ही मैं बात कर रहा हूँ। क्या तेलंगाना में आज तक लगा है? तेलंगाना तो अभी बना हुआ है ना, तेलंगाना में कैसे लग जाएगा? अभी तक तेलंगाना में एक बार भी प्रेसिडेंट रूल नहीं लगा है, तो वन तो रॉन्ग है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए तेलंगाना के एट प्रेजेंट सीएम कौन है और तेलंगाना के एट प्रेजेंट गवर्नर कौन है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, सीएम और गवर्नर दोनों चाहिए मुझे। ओके, तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट सही है। फाइनेंशियल इमरजेंसी के टाइम पर 360 के अंदर फाइनेंशियल इमरजेंसी लगाई जाती है, रिमेंबर, और बिल्कुल सैलरी रिड्यूस कर सकते हैं। तो correct answer option number B, that is 2 only. याद रखिए, डिटेल्स यहाँ मेंशन कर दी है, पीडीएफ आपको अवेलेबल कर दी जाएगी हमारे ग्रुप में, वहां पर आप पढ़ सकते हैं। ओके, अगर आप लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, प्री प्लस मेंस की प्रिपरेशन करनी है, आप स्टार्टिंग से देखिए, यहाँ पर हम सिर्फ आपको क्वेश्चंस करा रहे हैं, वहाँ आपको डिटेल में लेक्चर्स कराते हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आइए, डाउनलोड करिए हमारे एप्लीकेशन को, और फिर आपको हमारे कोर्सेज के बारे में डिटेल्स मिल जाएगी। आप कॉल भी कर सकते हैं, हम आपको पर्सनल गाइडेंस भी प्रोवाइड करेंगे। ओके, तो आप इस कोर्सेज को ज्वाइन करना है, इसमें नोट्स से लेके एवरीथिंग वुड बी गिवन, तो आप हमको कॉल कर सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट, अब कुछ करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लूँ। पहले तो POLITY से रिलेटेड ही करंट अफेयर मैंने पूछा है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट। अभी रिसेंटली आपको पता होगा 5 स्टेट्स में इलेक्शंस घोषित हुए हैं, तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है। पहला, ये जो एक्ट है ये रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 में लेट डाउन है, मेंशन है।
सेकंड स्टेटमेंट है, ये पिक्चर में तब आता है जहाँ इलेक्शन अनाउंसमेंट हुई और ये लागू हो जाता है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट। ओके, आपको बताना करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। कुछ लोग ये स्टेटमेंट्स देख रहे होंगे और सोच रहे होंगे बिल्कुल सर अभी लागू तो हो गया है तो सेकंड तो सही है, फर्स्ट भी सोच रहे होंगे सही होगा तो करेक्ट आंसर बी बता रहे होंगे, बोथ वन एंड टू। बिल्कुल ऐसा नहीं है, याद रखिएगा। पहली बात, इसको स्टैट्यूटरी बैकिंग है ही नहीं। Model code of conduct does not have a statutory backing, कहीं पर भी मेंशन नहीं है, ऐसा कहीं नहीं है पीपल्स एक्ट 1951 में मेंशन हो, तो करेक्ट रॉन्ग है ये स्टेटमेंट। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है टू ओनली। जल्दबाजी में टिक नहीं लगाना, मैंने लिख रखा है। ये इसका सबसे बड़ा लूपहोल है कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की स्टैट्यूटरी बैकिंग नहीं है, रिमेंबर, तो कोई एक्ट के अंदर नहीं है, ऐसा मत टिक लगा दीजिएगा। Okay, next question, question ninth regarding inner line permit system. अभी recently inner line permit system Manipur में लगा दिया गया है। ओके, तो इसलिए न्यूज में भी है। ओके, तो उसके रिगार्डिंग स्टेटमेंट है। मैंने इनर लाइन परमिट सिस्टम पढ़ाया भी हुआ, what is this ILP. Okay, उसी के रिगार्डिंग स्टेटमेंट है। पहला है ये ओब्लिगेटरी है इंडियन सिटीजन्स के लिए, अगर वो उस स्टेट्स के नहीं है, उस स्टेट से अगर आप जाते हैं, है ना, प्रोटेक्टेड state में, जिस state में भी आईएलपी लगा है, तो आपको वहां पर इनर लाइन परमिट लेना पड़ता है। ओके, पहला स्टेटमेंट। सेकेंड, ये जो है अभी सिर्फ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में ही है ओनली, तो आपको करेक्ट आंसर बताएं। इनर लाइन परमिट मैंने बताया मणिपुर न्यूज में, तो बिल्कुल ऐसा नहीं ओनली लगा हुआ है, तो देखिए only generally extreme statement wrong होते हैं। तो मैं बता दूं नॉर्थ ईस्टर्न के साथ लक्षद्वीप में भी इनर लाइन परमिट है, तो ये आप नहीं कह सकते सिर्फ नॉर्थ ईस्टर्न में है, तो स्टेटमेंट हो जाता है रॉन्ग। रिमेंबर, फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि आप ओब्लिगेटरी है इंडियन सिटीजन्स के लिए, अगर वो आउटसाइड द state है तो उनको परमिशन लेनी पड़ती है उस state में जाने के लिए। ऑफकोर्स उस state, state की एक तो एक आइडेंटिटी बनी रहे, वहां पर एक्सप्लॉइटेशन ना हो, इसलिए ये सब बनाया गया है। Remember correct answer option one only है। मैंने अभी आपको बता भी दिया न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया है मणिपुर में सही लगाया गया inner line permit. Okay, <coughs> last question आज का, लोसर फेस्टिवल बड़ा important, अभी थर्ड जन को सेलिब्रेट किया गया है, उसकी इमेज भी मैंने यहाँ पर बना रखी है, किस state में या किस यूटी में सेलिब्रेट किया जाता है, उत्तर प्रदेश, लद्दाख, गोवा या कर्नाटका। लोसार फेस्टिवल बड़ा फेमस फेस्टिवल, आप यहाँ इमेजेस देख सकते हैं। करेक्ट आंसर आपको बताना, बड़ा स्टैटिक क्वेश्चन है, Current Affairs का क्वेश्चन अभी रिसेंटली न्यूज में था। करेक्ट आंसर जहां आप लोग घूमना चाहते होंगे लाइफ में, दैट इज लद्दाख। रिमेंबर, देखिए मैंने लिखा भी यहाँ पे लद्दाख में भी सेलिब्रेट किया गया है लोसार फेस्टिवल, जो कि थर्ड जनवरी को हुआ है। रिमेंबर, सो important है, याद रखिएगा, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है आपसे। ओके, तो we have done with the ten questions. Okay, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, ऐप डाउनलोड करोगे, वहाँ मैंने एनसीईआरटी का कोर्स चालू कर दिया है, ठीक है। आप मेरे एनसीईआरटी कोर्सेज वहाँ पर चेक करो, वहाँ पर मैंने अभी क्लास सेवन्थ की भी एनसीईआरटी स्टार्ट कर दी ज्योग्राफी की। ओके, जैसे second chapter inside our earth, बहुत ईजिली वे में पूरा एनसीईआरटी समझा रहा हूँ मैं, तो एक बार ऐप डाउनलोड कर लो, आपको एनसीईआरटी कोर्सेज मिल जाएंगे। कंप्लीट कोर्स ज्वाइन किया होगा तो ये तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। रिमेंबर, जहां पर आपको पीडीएफ के से लेके एवरीथिंग वुड बी डन। तो ये आपके एनसीईआरटी के लिए बहुत important है, क्योंकि बिना बेस के आगे आपको प्रिपरेशन करने में दिक्कत आएगी। ओके, तो यहाँ पर हमारी सीरीज जो होती है कंप्लीट। ओके, हमने टेन क्वेश्चंस करा दिए, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन थे, कुछ आपने सीखे होंगे, इनर लाइन परमिट सीखा होगा, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट सीखा होगा, इमरजेंसीज के बारे में मैंने क्वेश्चन पूछा, बहुत कुछ समझ में आया होगा। अगर आया है, जो मैं सोच रहा हूँ वो हुआ है, तो तुरंत वीडियो को लाइक करो, और फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो आप देख सकते हैं हम किस लेवल में क्वेश्चंस कराते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, आपको लेक्चर्स मिलते रहेंगे। इस लेक्चर की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। जल्दी जल्दी हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिए, जहां पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इसकी पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी। कोई डाउट क्वेरीज है कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, जो मैंने क्वेश्चंस पूछे हैं उनको भी कमेंट करते रहें, हम आपके कमेंट्स को पढ़ते हैं। कोई सजेशन देना चाहते हैं आप हमारे कोर्सेज से रिलेटेड तो आप ज़रूर सजेस्ट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, दैट इज कमेंट बॉक्स में। Thank you.